Hello students, welcome to life at AMU. इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि सेल्फ फाइनेंस के फॉर्म कब आएंगे। तो सेल्फ फाइनेंस के फॉर्म, सबसे पहले क्वेश्चन आ रहा है कि सेल्फ फाइनेंस के फॉर्म इस बार आएंगे या नहीं, कि एडमिशन होगा नहीं, क्योंकि मार्च आने वाला है और मार्च में सेमेस्टर होने वाला, मतलब ईयर पूरा होने वाला होता है, अप्रैल में एग्ज़ाम्स हो जाते हैं। तो अभी तक फॉर्म्स नहीं है, तो सबको लग रहा है कि रेगुलर वाले तो एडमिशन हो जाएंगे, अब जो सेल्फ फाइनेंस है उसे कैंसिल कर दिया जाएगा। तो ऐसा होने वाला है या नहीं होने वाला है, तो उसके बारे में बात करूंगा। अगर होगा तब मैं बताऊंगा कि कब आएंगे फॉर्म और क्या सब चीज़ होने वाला है, कैसे प्रोसेस होगा। तो सेल्फ फाइनेंस वाले बहुत मैसेज कर रहे थे और कमेंट्स कर रहे थे, तो, तो क्वेरी क्लियर करने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो सबसे पहले अब बात करते हैं कि सेल्फ फाइनेंस के फॉर्म आएंगे या नहीं, कि इस बार एडमिशन होगा नहीं। देखिए, सेल्फ फाइनेंस के फॉर्म जो हैं वो आने के ज़्यादा चांसेस हैं, आएंगे बिल्कुल, क्योंकि यूनिवर्सिटी को दिखाना होता है कि इतने एडमिशन हुए, ये सब सब चीज़, क्योंकि फिर वहाँ से बजट वगैरह जो भी होता है फिर दिखाना पड़ता है। देखिए, इससे सीट्स खाली नहीं छोड़ सकते, क्योंकि एक तरह का कोर्स ही होता है सेल्फ फाइनेंस भी, इलेवेंथ में एडमिशन होता है, तो यूनिवर्सिटी को एडमिशन तो देने हैं बिल्कुल। अभी तक तो इतना ही पता है कि होकर रहेंगे और बिल्कुल होंगे, कैंसिल होने के कोई चांस नहीं है। बाकी अब कब आएंगे फॉर्म, फॉर्म आने के बारे में देखिए, इसमें फॉर्म कब आते हैं सेल्फ फाइनेंस के, वैसे आपको बेसिकली पता होगा, नहीं पता होगा तो, तो मैं आपको बताता हूँ। जो रेगुलर के एडमिशन होते हैं ना, उसके बाद आते हैं। वो क्यों आते हैं, देखिए सेल्फ फाइनेंस में एडमिशन उनका होता है जो बच्चे फॉर्म भरे होते हैं और एंट्रेंस में अपीयर भी हुए होते हैं और रह जाते हैं, वो रेगुलर में उनका एडमिशन नहीं हो पाता। जैसे 35 कट ऑफ गई है, एग्जांपल ले लो, 35 अगर गई कट ऑफ, 34 वाले को एडमिशन नहीं मिला तो उन्हें लास्ट वालों को मिल जाता है और बाकी इंटरनल को थोड़ी प्रेफरेंस ज़्यादा दी जाती है। फिर उसमें उन बच्चों के लिए ये सीट्स वैकेंट होती है कि जिनका रेगुलर में नहीं हुआ उनका सेल्फ फाइनेंस में वो होगा। तो अब मैंने ये बात क्यों बताई है, बात इसलिए बताई है क्योंकि देखिए रेगुलर का जब हो जाएगा कंप्लीट एडमिशन तभी तो पता चलेगा किसका रेगुलर में नहीं हुआ अभी, क्योंकि और फोर्थ फिफ्थ सिक्स फर्म लिस्ट आ रही हैं अभी, उनमें जब आ जाएंगी कंप्लीट हो जाएगा कि क्लियर हो जाएगा, हाँ अब एडमिशन हो चुके, अब किसी का नहीं होगा, अब चाहे सीट वैकेंट रह जाए या कुछ भी रह जाए, एक डेट होती है एडमिशन की, इसके बाद कोई एडमिशन नहीं होगा, तो वो डेट आ जाएगी। फिर उसके बाद सेल्फ फाइनेंस के फॉर्म जस्ट एकदम बाद आ जाते हैं, हफ्ते दस दिन में आ जाएंगे। और जब भी आएंगे तो मैं वीडियो बना दूंगा, क्योंकि अब ये तो नहीं पता एडमिशन कब तक होंगे, फर्म लिस्ट सिक्स कब तक आएगी या आएगी भी नहीं आएगी, तो इसलिए मैं चैनल पे सब चीज़ अपडेट दे दूंगा और वीडियो आ जाएगी इस चैनल पर कि आ गए हैं और कैसे अप्लाई करना है, ऑफलाइन करना है इस बार, ऑनलाइन करना है, या प्रोसीजर क्या है, या फिर आपको क्या क्या करना है, जो भी सब चीज़ मैं आपको बता दूंगा। और फिर एडमिशन कैसे होंगे, उसका रिज़ल्ट कब आएगा, तो इसलिए सब चीज़ अपडेट देखने के लिए आपको साइट पर बार बार जाने की ज़रूरत नहीं, बस एक SUBSCRIBE का बटन दबाना है Life at AMU का, और SUBSCRIBE कर लीजिए। और वीडियो ज़रूर आपको अच्छी लगी होगी क्योंकि बच्चे परेशान थे तो परेशानी दूर कर दी। देखिए मैंने बता दिया इसमें सब चीज़ की हो गए और आपका सेल्फ फाइनेंस तो होकर रहेगा, बाकी जब आएगा मैं आपको चैनल पर बता दूंगा। तो इतनी बात थी, और वीडियो को लाइक कर दीजिए, सभी जितने भी बच्चे आपके सेल्फ फाइनेंस का वेट कर रहे हैं उन्हें शेयर कर दीजिए, और वीडियो देखने के लिए thank you.